प्रदेश में कोरोना काल में भाजपा व कांग्रेस पार्टी के बीच आरोप प्रत्यारोपों का दौर जारी है, जहां काग्रेंस पार्टी भाजपा सरकार के लिए फैसलों पर प्रश्नचिन्ह लगा रही है तो वहीं भाजपा कांग्रेस पर संकट के काल में भी राजनीति करने का आरोप लगा रहा है। हमीरपुर में कांग्रेस पार्टी ने भाजपा पर तबादला राजनीति के तहत नदौन एसडीएम का तबादला करने के आरोप लगाए हैं तो भाजपा ने कांग्रेस नेताओं के द्वारा केवल अपनी राजनीति उपस्थिति दर्ज करने के लिए बयानबाजी करने की बात कही है। हमीरपुर जिला के नदौन उपमंडलाधिकारी के तबादले पर कांग्रेस पार्टी के प्रदेश महासचिव सुनील शर्मा ने सरकार पर अदला बदली की भावना से काम करने का आरोप लगाते हुए कहा कि कोरोना के संकट के दौर में भी प्रदेश सरकार तबादला राजनीति करने में लगी हुई है और सरकार को जनता की कोई परवाह नहीं है। वहीं प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं पर सरकार को घेरते हुए शर्मा ने मुख्यमंत्री से सवाल करते हुए कहा कि नदौन के कांग्रेस विधायक सुखविंदर सिंह सुक्खू ने मेडिकल कॉलेज हमीरपुर में कोरोना टेस्टिंग मशीन स्थापित करने के लिए फंड मुहैया करवाने के बावजूद आज दिन तक मशीन स्थापित नहीं होना सरकार की कार्यप्रणाली पर प्रश्न चिन्ह लगा रहा है। उन्होंने प्रदेश सरकार को स्वास्थ्य सेवाओं में जुड़े कर्मियों को पीपीई किट, N95 mask आदि उपलब्ध न करवाने पर भी जमकर कोसा।
ऐसे समय में जबकि पूरा विश्व, पूरा प्रदेश और हमारा हिमाचल प्रदेश कोरोना से पीड़ित है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार और भारतीय जनता पार्टी के नेता ऐसे समय में अदला बदली, बदला बदली की राजनीति में मशरूफ हैं। ऐसे समय में होना तो ये चाहिए गरीबों की मदद के लिए, स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत करने के लिए सरकार को योजना बनानी चाहिए। लेकिन आलम यह है कि अभी हाल ही में नदौन के एसडीएम, जो कि एक आईएएस ऑफिसर हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे थे और ऐसे समय में जब कोई भी ऑफिसर काम करता है वो वहाँ की परिस्थितियों से वाकिफ होता है। उसका ऐसे समय में तबादला करना स्पष्ट इस बात की झलक देता है कि भाजपा सरकार आज भी ट्रांसफर की राजनीति कर रही है, उनको गरीबों की कोई मदद की ना तो कोई योजना है, ना तो उसके प्रति गंभीर है। स्वास्थ्य सेवाओं को गंभीरता से लेना चाहिए। मैं प्रश्न पूछना चाहूँगा जयराम मुख्यमंत्री से कि जयराम जी, अभी पीछे नदौन के विधायक कांग्रेस के नेता ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने 35 लाख रुपया कोरोना टेस्ट मशीन के लिए दिया। आज दो महीने होने जा रहे हैं, अभी तक वो मशीन नहीं लगी पाई है। स्वास्थ्य सेवाओं में डॉक्टर्स, नर्सेस, उनको पीपीई किट मुहैया नहीं करवाई जा रही है, एन नाइन्टी फाइव मास्क मुहैया नहीं करवाए जा रहे हैं। और अभी हाल ही में अध्यापकों की ड्यूटी आपने कहाँ पे लगाई है? स्कूल को आप कोरोना सेंटर बनाते हैं और वहाँ कहते हैं कि अध्यापक जाकर के वहाँ पे एडमिशन्स लेंगे। अध्यापकों के लिए कोई सेफ्टी नहीं है, स्वास्थ्य विभाग में कोई सेफ्टी नहीं है और गरीब और मजदूर के लिए आपको राशन की, खाने पीने की योजना के प्रति आपको गंभीर होना चाहिए। कुल मिलाकर के बहुत ही शर्म की बात है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार और उनके नेता ऐसे समय में एक ओछी राजनीति को अंजाम दे रहे हैं जो कि हिमाचल प्रदेश की जनता को स्वीकार्य नहीं होगी। और आने वाले समय में मुख्यमंत्री जयराम जी और भाजपा के सरकार के जो मंत्री हैं और नेता हैं, इनको हिमाचल प्रदेश की जनता के प्रति जवाबदेही देनी होनी, देनी होगी, जिसके लिए कि इनको आने वाले समय में इन गलतियों का खमियाजा भुगतना होगा।
वहीं भाजपा के प्रदेश सह मीडिया प्रभारी नरेंद्र अत्री ने कांग्रेस के नेताओं को आरोप प्रत्यारोप की राजनीति न करने की सलाह दी है। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार के निर्णयों पर सवाल उठाना दुर्भाग्यपूर्ण है और सरकार जनता के हित को ध्यान में रखकर ही कदम उठा रही है, लेकिन कांग्रेस केवल अपनी राजनीतिक उपस्थिति दर्ज करने के लिए बयानबाजी करने में लगी हुई है।
कि वैश्विक महामारी कोरोना के कारण न केवल पूरा विश्व बल्कि हमारा राष्ट्र भी संकट के दौर से गुजर रहा है। और हमारे राष्ट्र के सम्मानीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भरसक प्रयास पूरे राष्ट्र के अंदर चल रहा है कि कैसे इस वैश्विक महामारी को नियंत्रित किया जाए, इसको खत्म किया जाए। और कांग्रेस के मित्रों को केवल मैं केवल इतना कहना चाहूँगा कि जो समय है, ये जो संकट का काल चल रहा है, ये आरोप प्रत्यारोप का समय नहीं है, ये सेवा और संकल्प का समय है। जरूरतमंद का सहयोग करना और संकल्प करना कि हम कैसे इस महामारी को हराने में जो सरकार के सुझाव हैं, सरकार के निर्देश हैं, उस पर पालन करें। भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र व प्रदेश में पूरी कोशिश कर रही है कि कैसे इसको खत्म किया जाए। और जहां तक प्रशासनिक जो निर्णय की बात कांग्रेस कर रही है, तो मुझे नहीं लगता कि ये टिक्का टिप्पणी करने का समय है। सरकार का प्रत्येक प्रयास है, चाहे वो स्वास्थ्य विभाग हो, अन्य विभाग हो, प्रशासनिक स्तर पर निर्णय हो, इन निर्णयों का केवल एक ही उद्देश्य है कि कैसे हम आम जनमानस को इस संकट के समय में राहत दें, कैसे इस महामारी को खत्म करें। तो होना तो ये चाहिए था कि कांग्रेस के मित्र भी जमीनी स्तर पर इस तरह की गतिविधियों में शामिल होते, कंधे से कंधा मिलाकर इस महामारी को खत्म करने में सरकार का सहयोग करते, पर कांग्रेस के मित्र केवल अपनी राजनीतिक उपस्थिति दर्ज करने के लिए समय समय पर सरकार के निर्णयों पर आरोप लगा रहे हैं और जो कि दुर्भाग्यपूर्ण है।